बेल आइकॉन दबाइए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद, ताकि हमारे नए वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें लगातार।
तो यार जैसा कि आप सभी को पता ही है कि amazon pay से हम बहुत सारी चीज़ों को एक्सेस कर सकते हैं, जैसे कि मनी ऐड करना, मनी सेंड करना, इसके साथ ही मोबाइल रिचार्ज करना, DTH recharge करना और इलेक्ट्रिसिटी बिल का पेमेंट करना और ऐसी बहुत सारी चीज़ों को हम एक्सेस कर सकते हैं। लेकिन इसके साथ आप सभी को यह भी पता होगा कि amazon pay को यूज़ करने के लिए इस amazon pay का जो आपका अकाउंट है उसमें KYC होना ज़रूरी है। तो आज की इस वीडियो आपके लिए है जिसमें मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि किस तरह से आप घर बैठे आसानी से amazon pay में KYC जो है वो कंप्लीट कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो को आप पूरा देखिएगा, एक एक स्टेप ध्यान से देखिएगा और इजीली आपको हर एक स्टेप समझ में आ जाएगा। तो दोस्तों नमस्कार, मैं हूं अविनाश और वीडियो में आगे बढ़ते हुए हम और आप कहते हैं चलिए आगे बढ़ते हैं बिना किसी देरी के। तो वीडियो का शुभारंभ एक लाइक से करते हैं, तो फटाफट नीचे लाइक का बटन दबा दीजिए। अभी सबसे पहले आप सभी को बताना चाहूँगा कि जो मैं प्रोसेस मोबाइल में कर रहा हूँ वो सेम प्रोसेस आप अपने डेस्कटॉप में भी कर सकते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आप स्क्रीन में देख सकते हैं कि मैंने अमेज़न ऐप का ओपन करके रखा हुआ है और ऊपर में ये जो 3 लकीर दिया हुआ है इस पर हम क्लिक करते हैं और चलते हैं amazon pay के ऑप्शन पर। और यहाँ पे हमारा amazon pay जो है ओपन हो चुका है, जहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमें बहुत सारे जो है चीज़ें यहाँ पर दिखाई दे रही है। अगर आप फर्स्ट टाइम जो है, अगर आपका अकाउंट नया है और अगर आप फर्स्ट टाइम इसमें आते हैं तो शायद आपको डायरेक्टली KYC का ऑप्शन दे दे, लेकिन मैं बहुत दिनों से यूज़ कर रहा हूं तो मुझे जो KYC का ऑप्शन देखने को मिलेगा, या आप पुराने कस्टमर है तो आपको जो KYC का ऑप्शन देखने को मिलेगा, जब आप इसको इस तरह से स्लाइड करेंगे तो यहाँ पर आपको KYC का ऑप्शन देखने को मिलेगा। इस KYC में आपको क्लिक करना है। अब देखिए यहाँ पर आपको दो डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत पड़ती है। पहला जो होता है वो होता है पैन कार्ड और दूसरा वो होता है वो है एड्रेस प्रूफ। तो पैन कार्ड अगर आपका नहीं है तो भाई बनवा लो या फिर अपने घर के किसी बड़े का यूज़ कर लो पैन कार्ड, लेकिन एड्रेस प्रूफ भी उसका ही लगेगा। और एड्रेस प्रूफ के लिए आपके पास या तो आपका वोटर ID card होना चाहिए, या तो आपका ड्राइविंग लाइसेंस, या तो आपके पास पासपोर्ट है, कुछ भी चलेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। और इसके बाद क्या होगा हम आगे देखते हैं, लेकिन आपको बता देना चाहूँगा 5th number के स्टेप में लिखा हुआ है शेड्यूल अपॉइंटमेंट। मतलब कि होगा क्या कि जो भी डॉक्यूमेंट्स आप अपलोड करेंगे तो उसको वेरीफाई करने के लिए अमेज़ॉन तरफ से एक एजेंट आएगा आपके घर में, तो आप उसको जो है वो शेड्यूल कर सकते हैं कि इस दिन आएगा। तो अमेज़ॉन की तरफ से जो बंदा आएगा वो आपका जो भी डॉक्यूमेंट आपने सबमिट किया उसको एक बार देखकर वेरीफाई करेगा और उसके बाद आपका KYC with in 12 days में कंप्लीट हो जाएगा। तो चलिए सबसे पहले हम जो है वो अपलोड now के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। अब यहाँ पर जो पहला दिया हुआ है वो है फ़ोटो। तो फ़ोटो यहाँ पर आप नीचे देख सकते हो फ़ोटो अपलोड सक्सेसफुली लिखा रहा है। मैं पहले एक बार ट्राई करके देख रहा था तो हुआ क्या था कि वहाँ पर जो है वो फ़ोटो का ऑप्शन आ गया था। और मैं आपको बताना चाहूँगा कि जैसे ही आप अगर फर्स्ट टाइम यूज़ करेंगे तो यहाँ पर आपको ऐड का ऑप्शन आएगा। तो फिलहाल के लिए तो मैं यहाँ पे चेंज पे क्लिक करूँगा। अभी मैं चेंज में क्लिक करूँगा और अगर आप नए हैं तो आपको ऐड पे क्लिक करना है और ऐड पे क्लिक करेंगे तो आपको अपना सेल्फी खींचना है। ठीक है, यहाँ पे आपको अपना सेल्फी पिक खींच के इसमें डाल देना है। तो चलिए मैं पहला ये प्रोसेस अब कंप्लीट कर लेता हूँ।
तो एड्रेस प्रूफ करने के लिए जैसे कि मैंने आपको बताया कि आपके पास पासपोर्ट होना चाहिए, वोटर आईडी कार्ड होना चाहिए या आपका ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए। तो आप उसका जो है फ़ोटो खींच के रख लीजिएगा। उसके बाद ऐड के ऑप्शन में जाइएगा और यहाँ पर हम जो है अपलोड करने वाला हूँ मैं एड्रेस प्रूफ के लिए अपना ड्राइविंग लाइसेंस। और इसके बाद आप डायरेक्टली फ़ोटो भी खींच सकते हैं, लेकिन मैंने पहले से फ़ोटो खींच के रखा हुआ है तो मैं अपलोड फ़ोटो के ऑप्शन में जाऊंगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो भी आपका ड्राइविंग लाइसेंस है उसका फ्रंट इमेज और बैक इमेज दोनों आपको यहाँ पर जो है वो खींचना है। अगर आप चाहे तो पहले भी खींच सकते हैं, आप बैक में भी बाद में भी खींच सकते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले फ्रंट इमेज में मैं ऐड करता हूँ और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ऑप्शन ओपन हो गया है। मैं फ़ोटो वाले ऑप्शन में जाऊँगा और यहाँ पर से जो है मैं अपने ड्राइविंग लाइसेंस का फर्स्ट वाला जो है वो उसे ऐड कर लूँगा और यहाँ पर अपलोडिंग इमेज हो गया। इसके बाद ऐड बैक इमेज, तो वापस से मैं फ़ोटो वाले ऑप्शन में जाऊँगा और यहाँ से जो मेरा ड्राइविंग लाइसेंस का बैक वाला इमेज है उसको मैं यहाँ पर जो है वो ऐड कर लूँगा। तो कुछ इस तरीके से मेरा जो बैक वाला है वो भी यहाँ पर ऐड हो गया। इसके बाद मैं कर दूँगा कंटिन्यू और इसके बाद यहाँ पे पैन कार्ड का ऑप्शन आता है। पैन कार्ड में भी हमको यहाँ पर जो है अपलोड हुआ फ़ोटो में जाना है। फ्रंट इमेज बस यहाँ पे लगेगा हमारे पैन कार्ड का, तो फ़ोटोज़ में जाना है और यहाँ पे ये हमारा जो है वो अपलोड हो जाएगा। तो ये हो गया अपलोड। अब करते हैं कंटिन्यू पे क्लिक। अब यहाँ पे एक छोटा सा बॉक्स दिखाई दे रहा है जहाँ पे आपको इनके जो टर्म्स एंड कंडीशन है उनको एग्री करना है, तो इसको हम कर देते हैं टिक और उसके बाद आ जाएगा सबमिट का ऑप्शन।
तो इसके बाद आपको क्लिक करना है शेड्यूल अपॉइंटमेंट में और ये जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, आप सभी को बताना चाहूँगा कि अभी क्या है कि मेरे जो पिन, मैंने कस्टमर केयर से बात किया तो उन्होंने बताया कि मेरे पिन कोड में अभी जो डोर स्टेप वाला KYC complete करने के लिए जो बंदा आता है वो अभी अवेलेबल नहीं है, तो मुझे कुछ इस तरह का ऑप्शन आ रहा है। लेकिन अगर आपके एरिया में जो बंदा आता है और KYC complete करता है वो अगर सुविधा उपलब्ध है तो आपको यहाँ पर अपॉइंटमेंट का ऑप्शन आ जाएगा, जहाँ पर आपको अपना डेट चूज़ करना है और उसके बाद उस दिन बंदा आएगा आपके पास, आपके डॉक्यूमेंट को वेरीफाई करेगा और उसके बाद आपका जो KYC है वो कंप्लीट हो जाएगा विदिन 12 दिन के अंदर। तो ये कंप्लीट प्रोसेस है, आपको पता चल गया होगा कि किस तरह से KYC आपको करना है। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर मन में कुछ डाउट है तो आप नीचे मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। इसी के साथ अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिएगा। इसी के साथ हमारे सोशल लिंक्स भी नीचे दिए हुए हैं, जहां पर आप मुझे इंस्टाग्राम में फॉलो कर सकते हैं और मेरा फेसबुक पेज भी लाइक कर सकते हैं। तब तक के लिए मैं Avinash Mahobia आप सभी से लेना चाहूँगा विदा। Jai Hind, Vande Matram.